Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और महुआ से विधायक तेज प्रताप यादव विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन भी शामिल नहीं हुए। तेज प्रताप यादव ने वृंदावन में अपना डेरा जमा रखा है, लेकिन कल यानी कि 29 नवंबर को कोर्ट में दायर तेज प्रताप के तलाक याचिका पर सुनवाई होनी है। सबको उम्मीद है कि तेज प्रताप यादव शायद इस दिन पटना आ जाएंगे, लेकिन इन सब के बीच तेज प्रताप यादव के छोटे भाई और नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav इस मैटर पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहते। Tejashwi Yadav ने साफ कहा है कि दोनों अडल्ट्स हैं, उन्हें पता है कि क्या फैसला लेना है। दोनों यह समझते हैं कि उनके लिए क्या बेहतर है। Tejashwi Yadav ने यह भी कहा कि वैसे भी यह मामला कोर्ट में है और इस मामले को अब कोर्ट ही देखेगा। Tejashwi Yadav ने कहा कि यह मामला निजी है, इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि इस मामले का पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। तेजस्वी ने यह भी संकेत दिए कि इस मामले को परिवार के लोग देख रहे हैं और अब देखना यही होगा कि 29 तारीख जिस दिन कोर्ट में Tej pratap yadav के तलाक अर्जी पर सुनवाई है, उस दिन क्या होता है। आपको बता दें कि Tej pratap yadav talaq की अर्जी फाइल कर गया गए, वहां से रांची में लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की। उसके बाद बाई रोड ही अपनी गाड़ी से विंध्याचल होते हुए वृंदावन पहुंच गए। कयासें लगाई जा रही थी कि Tej pratap yadav वापस आएंगे, लेकिन अब जब सुनवाई की तारीख नज़दीक आ गई है और Tej pratap yadav अभी तक नहीं लौटे, तो परिवार और जो समर्थक हैं राजद के, उन्हें भी Tej pratap yadav का इंतज़ार है। अब देखना होगा कि अपने तलाक अर्जी की सुनवाई पर Tej pratap yadav पहुंचते हैं या फिर नजरें बचाए वृंदावन में छिपे रहते।
Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।